Hello friends, welcome to our YouTube channel. जैसा कि दोस्तों आपको पता है, आज है 22 जुलाई और SSC MTS 22 जुलाई का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम ख़त्म हो गया है। देखते हैं आज फर्स्ट शिफ्ट में कैसे क्वेश्चन पूछे गए। और दोस्तों आपको जो है ना सटीक एनालिसिस करवाया जाता है रोज़ाना इस चैनल पे, इसलिए जिनका आगे एग्ज़ाम है इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए रोज़ाना एनालिसिस सबसे पहले देखने के लिए। लगातार क्वेश्चंस जो है ना रिपीट हो रहे हैं और पैटर्न सेम ही आ रहा है, इसलिए आप जो है ना एनालिसिस को पूरा एंड तक देखा कीजिए, जिससे कि आपको अपने एग्जाम में फ़ायदा हो सके। तो देखते हैं आज फर्स्ट शिफ्ट में कैसे क्वेश्चन पूछे गए। तो देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे हैं। उससे पहले वीडियो को आपने लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। आज आपसे 2011 की जनगणना से फिर से एक क्वेश्चन पूछा गया था कि 2011 में भारत की जनसंख्या कितनी थी 2011 की जनगणना के अनुसार। तो ये थी एक अरब इक्कीस करोड़, यानी कि 121 करोड़। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था आपसे करंट अफेयर का, 2021 का क्वेश्चन था ये। 2021 का आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर किसे दिया गया है? 2021 में आईसीसी महिला cricketer of the year award जो है ये स्मृति मंधाना को दिया गया है। तो ऑप्शन में स्मृति मंधाना दिया होगा, वही आपको करेक्ट करना था। वहीं बात करें दोस्तों आईसीसी पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2021 की, तो ये दिया गया है शाहीन शाह अफरीदी को, जो कि पाकिस्तान के क्रिकेटर हैं, एक फास्ट बॉलर हैं, लेफ्ट आर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था दोस्तों, ये भी क्रिकेट से संबंधित आया था कि प्रथम भारतीय आईसीसी विश्व कप विजेता कप्तान कौन थे? देखिए, प्रथम भारतीय आईसीसी विश्व कप विजेता कप्तान थे कपिल देव, जिन्होंने भारत को पहली बार 1983 में वर्ल्ड कप जिताया था। और इस पे जो है ना एक फिल्म भी हाल ही में आई, आपको पता होगा, जिसका नाम है 83, जिसमें कपिल देव का जो रोल किया है ना वो रणवीर सिंह अभिनेता ने किया है, ध्यान रखिएगा। और वहीं बात करें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जो भारत को पहली बार ट्रॉफी जिताया था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, वो कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने जिताया था। महेंद्र सिंह धोनी ने इंडिया को 2011 के वर्ल्ड कप में फिर से 50 ओवर वर्ल्ड कप में जो है जिताया था। वहीं बात करें 2013 चैंपियन ट्रॉफी की, जो कि 50 ओवर का होता है, आपको पता होगा, ये भी महेंद्र सिंह धोनी ने जिताया हुआ है। महेंद्र सिंह धोनी इकलौते दुनिया में क्रिकेट के कप्तान हैं जिन्होंने आईसीसी की तीनों ट्रॉफी जीती है सफ़ेद गेंद वाली। ये क्वेश्चन एमटीएस में एक बार पूछा भी गया है। ठीक है, नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था फिर से बुक एंड ऑथर से। बुक एंड ऑथर से आपको पता होगा रोजाना क्वेश्चन आता है हर शिफ्ट में। आज आपसे पूछा गया है गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स पुस्तक के लेखक कौन है? गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स पुस्तक के लेखक हैं अरुंधति रॉय। तो अरुंधति रॉय आपको ऑप्शन में दिया होगा, वही आपको करेक्ट करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था सातवाहन वंश की राजधानी कौन थी? सातवाहन वंश की राजधानी थी प्रतिष्ठान। ठीक है, तो प्रतिष्ठान आपको ऑप्शन में मिला होगा, वो आपको करेक्ट करना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था करंट अफेयर का, 2022 का राष्ट्रमंडल खेल कहाँ पर होगा? 2022 का राष्ट्रमंडल खेल बर्मिंघम इंग्लैंड में खेला जाएगा। बर्मिंघम ऑप्शन में दिया होगा या फिर इंग्लैंड ऑप्शन में दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति कौन था? देखिए दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था मलिक काफूर। तो मलिक काफूर आपको ऑप्शन में दिया होगा, वो आपको करेक्ट करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि बयालीसवें संविधान संशोधन में क्या जोड़ा गया था? देखिए कैंडिडेट्स बोल रहे थे ऑप्शन में मौलिक कर्तव्य दिया गया था, तो मैं आपको बता दूं बयालीसवें संविधान संशोधन में मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया था। अगर मौलिक कर्तव्य ऑप्शन में था तो मौलिक कर्तव्य आपका राइट आंसर होगा। और इसके साथ आपको ध्यान रखना है बयालीसवें संविधान संशोधन में प्रस्तावना में तीन नए शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। ये जो तीन शब्द जोड़े गए थे ये भी बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़े गए थे संविधान की प्रस्तावना में। पर आज आपसे मौलिक कर्तव्य का पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि सतरिया नृत्य किस राज्य का है? ये क्वेश्चन पांचवीं बार आज इस एग्जाम में रिपीट हुआ है। सतरिया नृत्य की बात करते हैं तो ये असम राज्य का नृत्य है। बिहू भी असम राज्य का ही नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था मांडो डांस ये किस राज्य से संबंधित है? बात करें मांडो डांस की तो ये आपका गोवा राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था एस बालाशंकर किस वाद्य यंत्र से जुड़े हुए हैं? एस बालाशंकर की बात करें तो इनका संबंध है वीणा वाद्य यंत्र से। और ये क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस वीडियो में करवाया भी है। प्रैक्टिस वीडियो से आज भी आपके जो है ना तीन से चार क्वेश्चन आए हैं, इसलिए बोल रहा हूँ जिनका एग्जाम बाकी है सभी प्रैक्टिस वीडियो देखकर जाइए। आपको प्रैक्टिस वीडियो की एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऊपर ही ऊपर दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था अप्रैल 2022 तक भारतीय रेलवे द्वारा सर्वाधिक स्थानांतरित वस्तु क्या थी? अप्रैल 2022 तक भारतीय रेलवे द्वारा सर्वाधिक स्थानांतरित वस्तु जो थी वो थी कोयला। कोयला अगर ऑप्शन में था तो आपको कोयला आंसर करना था। इस वाले क्वेश्चन में मेरे को थोड़ा सा डाउट है फ्रेंड्स, जिनका भी फर्स्ट शिफ्ट में पेपर था बताइएगा कि अप्रैल 2022 से भारतीय रेलवे से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया था और एग्जैक्ट क्वेश्चन अगर आपको याद है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद मानव तस्करी व बाल बाल श्रम पर रोक लगाता है? देखिए भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तेईस है ना, ये आपका मानव तस्करी व बाल आश्रम बाल श्रम पर जो है वो रोक लगाता है। आर्टिकल 23 आपका राइट आंसर हो जाएगा। रोजाना आर्टिकल से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एक क्वेश्चन आया था चिकन पॉक्स नामक बीमारी किसके कारण होती है? कल भी ऐसे क्वेश्चन देखने को मिले थे आपसे। बैक्टीरिया वायरस से क्वेश्चन अब लगातार आ रहे हैं, तो इन चीज़ों पे भी आप ध्यान दीजिए अगर आपके ये टॉपिक कवर नहीं है तो। देखिए दोस्तों, बात करें चिकन पॉक्स नामक बीमारी की तो ये वायरस से होता है। अगर वायरस का नाम अगर आपसे पूछा होगा तो आपका हो जाएगा आंसर वेरिसेला जोस्टर वायरस जो है ये इससे होता है चिकन पॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि भारत में विधवा पुनर्विवाह की दिशा में किसने उल्लेखनीय कार्य किया था? भारत में विधवा पुनर्विवाह की दिशा में उल्लेखनीय कार्य किया था ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी ने। देखिए, the act was enacted on twenty six July eighteen fifty six. It was drafted by Lord Dalhousie and passed by Lord Canning before the Indian rebellion of eighteen fifty seven. Okay friends, next question देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सत्याग्रह नील की खेती से संबंधित है? सत्याग्रह जो नील की खेती से संबंधित है यह है चंपारण सत्याग्रह, जो कि 1917 में हुआ था। ये महात्मा गांधी जी का सबसे पहला आंदोलन था जो कि बिहार, जिसको हम बिहार चंपारण आंदोलन के नाम से जानते हैं। और आपसे कुछ बोल रहे थे कि आज पूछा था कि जो नील क्रांति है ना वो कब हुई थी। अगर ये पूछा होगा तो आपका आंसर होगा 1859 में किसानों ने नील की क्रांति की थी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, भारत में कौन गरीबी के सर्वाधिक चपेट में है? भारत में गरीबी के सर्वाधिक चपेट में अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, फ्रिक्शन फोर्स स्लाइड में ज़्यादा होता है या फिर रोलिंग में? जो फ्रिक्शन फोर्स होता है ना ये आपका स्लाइड में ज़्यादा होता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि हाल ही में जेंडर संवाद कार्यक्रम किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था? देखिए, जेंडर संवाद जो कार्यक्रम है ना ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था कि जो आपका बेसी अवार्ड है ना is related with with which country. जो आपका बेसी अवार्ड है ये आपका न्यूयॉर्क शहर से संबंधित है। और कंट्री अगर पूछे तो कंट्री अमेरिका हो जाएगा, क्योंकि न्यूयॉर्क अमेरिका में है, आपको पता होगा। New York dance and performance award, जिसे बेसी अवार्ड्स के रूप में भी जाना जाता है, को न्यूयॉर्क शहर में अपने काम को प्रस्तुत करने वाले स्वतंत्र नृत्य कलाकारों द्वारा असाधारण उपलब्धि के लिए प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, tertiary sector is related with. जो टेरिटरी सेक्टर होता है इसे सर्विस सेक्टर भी कहा जाता है और यह आपका अर्थव्यवस्था से रिलेटेड होता है, तो अर्थव्यवस्था आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रंग बनावट आदि मिट्टी के लक्षण किससे संबंधित हैं? तो रंग बनावट आदि मिट्टी के जो लक्षण है ना ये आपके पेरेंट रॉक से संबंधित हैं, तो पेरेंट रॉक आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आज के शिफ्ट के और एक और क्वेश्चन है, देखिए बराबर गुफाएं ये कहाँ पर स्थित हैं? बराबर गुफाएं ये जहानाबाद बिहार में स्थित हैं, तो यहाँ पे जहानाबाद बिहार आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, इनमें से कौन सी अवसादी सेल का उदाहरण है? देखिए बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, कांग्लोमेरेट और नमक की चट्टान और सेल खरी, ये सभी क्या हैं? ये सभी अवसादी सेल के उदाहरण हैं। इनमें से जो भी ऑप्शन में दिया होगा आज वो आपको करेक्ट करना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था आपसे, सेल न्यूक्लियस कोशिकीय केंद्रक के अंदर क्या पाया जाता है? सेल न्यूक्लियस कोशिकीय केंद्रक के अंदर जो है ना, केंद्रक और यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है, इसको सही कर लीजिए, केंद्रक और कोशिका द्रव्य। ऑप्शन में बता रहे थे कि ये दोनों ही था। केंद्रक कोशिका द्रव्य में से जो भी आपको मिला होगा वो आपको करेक्ट करना था। देखिए, क्रोमोसोम, डीएनए, जीन आदि जैसे जीवों के सभी आनुवंशिक सामग्री भी इसमें शामिल होती है, पर कुछ बोल रहे थे कि आज केंद्रक और कोशिका द्रव्य ऑप्शन में दिया हुआ था। तो अगर आपको एग्जैक्ट ऑप्शन पता है तो याद है तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट आया था परमाणु के नाभिक के भीतर क्या पाया जाता है? तो परमाणु के नाभिक के भीतर आपका प्रोटॉन व न्यूट्रॉन पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आज के फर्स्ट शिफ्ट के लगभग सभी क्वेश्चन कवर हो गए हैं, एक या दो क्वेश्चन ही छूटे होंगे। अगर आपको याद है एक दो क्वेश्चन जो रह गए हैं मेरे से तो आप कमेंट कर दीजिएगा, और मैं मिलता हूँ आपसे सेकेंड शिफ्ट के साथ। जय हिंद, जय भारत।